Hello friends, welcome to smart Naukri channel. दोस्तों आज हम आपके लिए लेकर आए एक नया एक्सपीरियंस वीडियो। जी हाँ दोस्तों, ये हमारा एक्सपीरियंस वीडियो है 49th और आज हम बताएंगे आज आपको एक्सपीरियंस जो आज हुआ और साथ ही दोस्तों आज जो नया बदलाव हो चुका है वो भी आपको ध्यान में रखना होगा। जिन स्टूडेंट्स का भी बाकी है उनके लिए तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये वीडियो, क्योंकि उनको ये वीडियो पूरा देखना होगा, बिकॉज उनको जानना होगा कि आज जो है आज से नया बदलाव जारी हो चुका है RPF ancillary constable के trade test में। तो आपको अपने अपने एग्ज़ाम में जो आपने तैयारी की है उसमें और क्या ऐड ऑन करना है वो सब कुछ हम बताएंगे आपको इस वीडियो के अंदर। तो इस वीडियो को आप अंत तक ज़रूर देखिएगा। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। उससे पहले दोस्तों अगर अभी तक आपने Smart News चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो Smart News चैनल को आप एक बार सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि दोस्तों Smart News चैनल पर आपको लेटेस्ट अपडेट हमेशा सबसे आगे मिलती है। और RPF ancillary constable की जो भर्ती चल रही है हमने इसका पूरा जो है मुआवना किया है। यहाँ तक हमने आसनसोल में जाकर वहाँ की कांस्टेबल से भी जो है चर्चा की है और हम जो वहाँ पे 2 से 3 दिन वहाँ पे पूरा स्टे किए थे, जिस दिन से विजिट पहुँचे थे उस दिन से अगर जोड़े तो 3 दिन टोटल हमने वहाँ पे स्टे किया था। और ये 3 दिन में हमने पूरा वहाँ की जानकारी ली, वहाँ के स्टूडेंट से बात की, वहाँ के सेंटर से भी बात पहुँचे, आसनसोल गए, फिर हावड़ा गए और जो कुछ हमें जानकारी मिली उसी सब चीज़ों को हम इकट्ठा करके आपके लिए एक्सपीरियंस वीडियो लेकर आते हैं। और हमारे सारे स्टूडेंट जो हमें मैसेज करते हैं, कांटेक्ट करते हैं और उनके जो अनुभव हैं वही चीज़ हम आपसे शेयर करते हैं। चलिए दोस्तों आज का क्या हुआ, सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं कि तीन सौ साढ़े तीन सौ बच्चे जो हैं टोटल वहाँ पर पहुँचते हैं। अभी साढ़े तीन सौ बच्चों का जो है एक साथ तो लिया नहीं जाता, आपको पता ही है, फिर भी इनको जो है डिवाइड किया जाता है इसे ग्रुप में। जी हाँ, बीस बीस बच्चों के ग्रुप में जो है डिवाइड कर दिया जाता है सभी जितने बच्चे वहाँ पे आते हैं। और इन बच्चों को क्या करते हैं, उसके बाद एक लाइन से खड़ा कर देते हैं। जी हाँ, इस प्रकार एक लाइन से कर देंगे और सबको बैच वाइज नाम दे दिया जाएगा, बैच 1 2 3 4 5 6, और हर बैच को बुलाया जाएगा सीरियल वाइज। 1 आएगा पहले, फिर 2 आएगा, फिर 3 आएगा, फिर 4 आएगा। तो इस प्रकार आपको क्या है, सभी बच्चों को अपना अपना बैच नंबर याद रखना होगा। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ मैं आपको बता दूं कि आपको लेकर क्या जाना है। जी आप सेंटर पहुंचने से पहले आपको क्या लेना है, सबसे पहली चीज़ आपका एडमिट कार्ड। एडमिट कार्ड का 2 ज़ेरॉक्स कॉपी करना होगा आपको। जी हाँ, 2 ज़ेरॉक्स कर लीजिएगा। नंबर 2 पे आईडी प्रूफ है आपकी, इंपॉर्टेंट है, इसमें आधार कार्ड हो तो बहुत ही बेहतर है। अगर आपके पास नहीं है किसी कारणवश, अगर आपने अप्लाई किया तो उसकी स्लिप भी चलेगी। अगर वो भी नहीं है तो आपके पास डीएल होना चाहिए, ड्राइविंग लाइसेंस, या फिर आपका वोटिंग कार्ड जो आपका पहचान पत्र है मतदान वाला। ये चीज़ें हो गई। और अगर कोई S C, S T, O B C यानी जाति प्रमाण पत्र का में अपना फॉर्म जो है अप्लाई किया है तो उन्हें उसका ओरिजिनल सर्टिफिकेट लेकर जाना होगा। साथ में ओबीसी वाले देख लीजिए कि आपका जो डेट है नॉन क्रिमिनल वाला वो आपका टाइम पे है या नहीं, या फिर एक्सपायर हो चुका है।
तो ये चीज़ें हो गई। और दोस्तों काफ़ी लोगों के मैसेज हैं कि सेंट्रल फॉर्मेट में हो या स्टेट फॉर्मेट में, तो यहाँ पे आपको इसकी चिंता करने की आवश्यकता नहीं है। वो लगेगा आपको सेंट्रल फॉर्मेट में लास्ट में, लेकिन अभी फ़िलहाल आपके पास जो है वो आप लेके जाइए, क्योंकि आपने फॉर्म जिससे भरा होगा, जिस सर्टिफिकेट से, वही फॉर्म आपका लगेगा। तो ये सारी चीज़ें हो गई आपको जो आपको लेके जाना है, आपके साथ कैरी करना है। अब बात करते हैं सेल्फ सेंटर जो आप पहुँच जाते हैं वहाँ पे। जब आप पहुँच जाते हैं तो वहाँ पे आपको जो डिवाइड किया गया उसके बाद आपको बुलाया जाता है बैच वन। अब बैच वन में को बुलाया जाएगा तो वहाँ पर आपको टाइम दिया जाएगा, पहले दो मिनट का टाइम दिया जाएगा। उसके बाद आपको एक कटोरी आटा दिया जाएगा। एक कटोरी लगभग आप सौ ग्राम समझ सकते हैं, सौ से कम ही होता है थोड़ा, जैसे कि आप नब्बे या अस्सी समझ लीजिए, अस्सी नब्बे ग्राम जो दिया रहेगा। तो ये कटोरी आटा दिया जाएगा, उसको आपको गूँथना होगा और गूँथ कर एक रोटी बनानी होगी। जी हाँ दोस्तों, एक रोटी बनाने को दो मिनट का आपको टोटल समय दिया जा रहा है। अब इस दो मिनट में आपको अपने हिसाब से जितना अच्छा आप आटा सान सकते हैं, जितना उसमें पानी मिला सकते हैं, आपको बेसन एक्स्ट्रा नहीं दिया जाएगा, जो आप पैथन कहते हैं जिसे, वो एक्स्ट्रा नहीं दिया जाएगा कि आप सोच रहे हैं कितना ही पानी मिला लो, आपको अलग से आटा दिया जाएगा, आप उसको वापस सूखा कर सकते हैं। नहीं, आपको एक कटोरी दे दिया गया, वो फुल एंड फाइनल है। तो ये चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। उसके बाद आटा गूँथने के बाद आपको रोटी बनानी है। अब रोटी बनाते समय आपको क्या ध्यान रखना है दोस्तों, वो ये इंपॉर्टेंट है कि आपको आपकी जो रोटी है वो पूरी गोल होनी चाहिए। सबसे पहली चीज़ तो ये पूरा सर्कल होना चाहिए, पतला भी होना चाहिए। जी हाँ, पतला पतला या पतली जो भी आप कह सकते हैं रोटी को, पतली रोटी होनी चाहिए। और सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ क्या है कि रोटी आपकी जो है साइड साइड से कटी नहीं होनी चाहिए। जी हाँ दोस्तों, रोटी जो साइड से फट जाती है तो रोटी आपकी जो है फटनी नहीं चाहिए साइड साइड से। और जब आप रोटी सेकते हैं, जी हाँ सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ ये भी, जब आप रोटी सेकते हैं तो उसको अच्छी तरह से पकाइए चारों तरफ से। ये हिस्सा जो आपका होता है ये जो हमेशा जो है कच्चा रह जाता है काफ़ी लोगों का। और रोटी फूलनी चाहिए, ये भी कंडीशन है, बिना रोटी फूले आपका जो है सिलेक्शन होगा ही नहीं। तो आप रोटी जो बनाएंगे तो उसको फुलाना भी है आपको, तो इस हिसाब से आप जो है अपने आटे को सानिए, उतने हिसाब से उसको बेलिए, उतने हिसाब से पकाइए कि रोटी फूलनी चाहिए। फूलने के बाद ये नहीं कि फूल के बाद जो जब फूलता है तो जलने का बहुत चांसेस रहते हैं, वो जलनी भी नहीं चाहिए। आपको एक सुंदर अच्छी और पतली जो है रोटी बनानी होगी। और रोटी बनने के बाद आपके पीछे एक कांस्टेबल खड़ा रहेगा, जो एक टेबल पे दो लोग स्टूडेंट जो है काम करते हैं और उस दोनों के पीछे एक कांस्टेबल होता है। फिर वो जो है इन्फॉर्म करता है अपने तीन जो कांस्टेबल बैठे होते हैं उनको कि सर इनका रेडी हो गया है, तो वहाँ से कांस्टेबल उठ के आपके पास आएगा, आपका चेक करेगा, आपको लेके जाने की आवश्यकता नहीं है। ये चीज़ें तो हो गई आपकी रोटी बनाने को लेके। उसके बाद का जो स्टेप है वो ध्यान रखिए। तो उसके बाद है आपको दिया जाएगा सलाद काटने के लिए। अब सलाद काटने के लिए आपको इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है कि आप कितना अच्छा काटते हैं और कितना दिमाग लगाते हैं इसमें। जी हाँ दोस्तों, दिमाग कितना लगता है वो मैं बताता हूँ आपको। आपको सलाद में दिया जाएगा जैसे जो उनके पास अवेलेबल होगा फ़िलहाल, पर प्याज रहेगा, टमाटर रहेगा जो कॉमन है ज़्यादातर, प्याज, टमाटर, गाजर, मूली, ये सारी चीज़ें जो हैं आपको कैसे पहले तो इन्हें साफ़ करना है। जी हाँ, इनकी सफाई पे ध्यान ध्यान दीजिए। आप देखिए अगर उसने उन्होंने अभी तुरंत अभी फ्रेश करके मतलब धो के रखा है तो ठीक है, लेकिन आपको आपको लगता है कि इसे मिट्टी लगी हुई है या समथिंग कुछ है कि हाँ ये धोया हुआ नहीं है, बस इसे मार्केट से ला के रखा गया है। तो पहले इसे धो लीजिए। ये चीज़ क्या होती है, ये प्लस पॉइंट होता है आपका। जी हाँ, जो चालीस नंबर आपको मिल रहे हैं वो आपके पीछे जो कांस्टेबल खड़ा है वो आपको इसलिए ही खड़ा किया गया है कि वो आपकी चीज़ों पे देखता है क्या स्टेप आप फॉलो करते हैं। बनाना सब जो है सभी को आता है खाना, क्योंकि इतनी प्रैक्टिस सभी लोगों ने कर ली है ऑलमोस्ट कि वो अच्छे से खाना बना के दिखा सकते हैं कांस्टेबल को। बट जो चीज़ वो नहीं सीख पाते हैं, जो हमारे बच्चे जो हमारे बच्चे पास होते हैं और जो फेल होते हैं, उनमें जो डिफरेंस रह जाता है वो यही होता है कि स्मार्ट वर्क। जी हाँ दोस्तों, स्मार्ट वर्क यही होता है कि आप जो है सलाद काटने को आपको दिया गया तो आप फटाफट फटाफट सलाद नहीं काटिए, पहले देखिए वो साफ़ सुथरा है या नहीं, सफाई पे फोकस कीजिए, साफ़ सुथरा नहीं उसे धो लीजिए, उसके बाद अच्छे से काटिए, काटने के बाद उसे सजाइए। जी हाँ, प्लेट जो आपको दिया जाता है आप उसमें सजाइए, ऐसे नहीं कि आपने काट दिया, गाजर काटा, फिर उसका टमाटर काटा, फिर प्याज काट दिया, फिर उसके पीछे आपने मूली काट दी। तो ये काटने से कुछ नहीं होने वाला दोस्तों, वो एक के ऊपर एक के ऊपर एक लद जाएगा, कुछ नहीं होगा। आपको लगता है कि आप ऐसे पास होंगे, आप खुद को पता है आपको चार सौ में से दस बच्चे पास हो रहे हैं, तो कितना स्पेशल होने चाहिए वो दस बच्चे जो पास होते हैं। तो वो दस बच्चों में आपको शामिल होना है तो अपने अंदर स्पेशल स्किल्स डालिए। ये चीज़ आपको क्या खुद से करनी होगी, आप उसको अच्छे से सजाइए, एकदम प्रेजेंट कीजिए, जैसे रिप्रेजेंटेशन कहते हैं ना, प्रेजेंटेशन होता है कंपनियों में, अगर आपने दिया होगा कभी, किस प्रकार सजा के सुंदरता के साथ दिखता है, जैसे एडवर्टाइजमेंट देखिए टीवी पे किस प्रकार दिखाया जाता है, तो उसी प्रकार आपको क्या है अच्छे से बना के जो है उसको प्रस्तुत कीजिए। जितना अच्छा आपका प्रेजेंटेशन होगा, प्रस्तुतिकरण होगा, उतना अच्छा आपको जो है मार्क्स मिलेगा और आप जो है कांस्टेबल जो आपके एग्जामिनर हैं आपके, उनके अंदर आपके लिए एक अलग सा सॉफ्ट स्किल जो है पैदा हो जाएगी कि हाँ ये लड़का अच्छा है, ये लड़का साफ़ सफाई पे ध्यान देता है, ये लड़के को सेलेक्ट करना है हमें। अब ये हो गए। अब इसके बाद आता है आपको सब्जी बनाने के लिए। अब आपको दे दिया जाएगा एक बैगन प्लस आलू। अब बैगन आलू तो आपको दे दिया गया है। अब इसमें करना है क्या, आपको स्टेप वाइज ये फॉलो करना है। सबसे चल जो कॉमन चीज़ है जिसमें बच्चे फेल हुए आज, हमारे जो स्टूडेंट ने हमसे शेयर किया कि सर बच्चे से पूछा गया कि आपको इसमें कौन से मसाले डालने हैं, वहाँ पे चिकन मसाला है, मीट मसाला है, पाव भाजी मसाला है, मैगी मसाला है, यहाँ पे सब मसाले रखे हुए। अब आप ये मत कह दीजिएगा जो बच्चों ने आज गलती की कि सर कोई मसाला डाल देंगे गरम मसाला बस, नहीं, इसके लिए आपको जो है भाजी मसाला वहाँ पे रखा गया है, आपको वही बताना है। आप चिकन मसाला नहीं डाल सकते इसमें, मीट मसाला जो वगैरह जो कहते हैं हम, सबके मसाले अलग अलग होते हैं, तो ये ध्यान दीजिएगा। मसालों के बारे में आपसे बहुत अच्छी नॉलेज होनी चाहिए क्योंकि मसालों के बारे में आपसे क्वेश्चन पूछा जा रहा है। जी हाँ दोस्तों, जिस प्रकार पहले दिल्ली में हुआ था उसी प्रकार अब जो है यहाँ पे लिलुआ में भी होना स्टार्ट हो चुका है। मसालों के बारे में आपको नॉलेज होनी चाहिए। सब्जी आपसे पूछा जाता है कौन सी सब्जी का क्या नाम है, तो सब्जी के बारे में आपको पता होना चाहिए। दाल कितने टाइप की होती हैं, कौन सी दाल ज़्यादा अच्छी होती है, कौन सी दाल में कलर होते हैं, ये सारी चीज़ें आपको जो है पूछी जा रही है ओरली। तो ये सारी चीज़ें जो बदलाव हो रहे हैं वो सब आपको अभी से फोकस करना है और इन सब चीज़ों की तैयारी करके आप जाइए। फिर आप जो है बैगन और आलू काटे, आपने इसको अच्छी तरह से पकाया, उसके बाद जो है आपको एक चम्मच जो है लेके एक रोटी से लेके वो कभी टेस्ट करते हैं वो तीनों कांस्टेबल। अब तीन में से आपको क्या होता है, तीन में से आपको दो का सहमति चाहिए।
दो जन ने ओके कह दिया तो आप पास हैं, अगर दो जन ने ना कह दिया तो आप फेल हैं, एक के पास करने से कुछ नहीं होता। तो ये सारी चीज़ें आपको फोकस करनी है, अच्छे से तैयारी करके जाइए दोस्तों। यही चीज़ है जो इम्पोर्टेंट है। और सबसे स्पेशल चीज़ जो ये है कि आपको ध्यान देना है अपने स्पेशल स्किल्स पे। जो स्पेशल स्किल्स जो होती है वो इंसान के अंदर खुद होती है, वो आपको बारीकियाँ देखनी है कि सलाद काटने को दिया तो उसे धोइए, आटा सानने को दिया गया तो उसका जो बेसन गिरता है अपना साइड से थाली से, वो मत गिरने दीजिए। गिरता है तो उसे आप तुरंत साफ़ कर दीजिए। ऐसा नहीं कि कांस्टेबल देख रहा है कि पूरा आपने किचन गंदा कर दिया, मेस कर दिया, उसके बाद आप बना के सिर्फ दिखा रहे हैं, तो ये नहीं चलेगा दोस्तों, क्योंकि यहाँ पे आपका माइनस मार्क होना स्टार्ट हो जाता है कि आप सिर्फ अपने काम पे फोकस कर रहे हैं, सफाई पे कोई फोकस नहीं है। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों आज के वीडियो से आपको सीखने को काफ़ी कुछ मिला होगा। बट और कुछ पूछना हो आपको हमसे इस बारे में तो आप वीडियो के नीचे कमेंट करके हमसे अपने सारे सवाल पूछ सकते हैं। थैंक यू सो मच दोस्तों फॉर वॉचिंग दिस वीडियो. मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में एक नए एक्सपीरियंस के साथ।